चलो अंदर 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 उतर जाए अंकल हम वेटिंग वाले, उतर जाए अंकल वेटिंग वाले, हम जनरल में जा सकते हैं। तीन का जो स्लीपर है तीन का होता है, एक दो तीन यहाँ बैठे हुए हैं, एक दो तीन यहाँ बैठे हुए हैं, मतलब जितने बंदों की सीट है उसी हिसाब से बंदे बैठे हुए हैं। बाकी वेटिंग वाले जो है भाई एक भी बंदा वहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा। देखो भाई सारे के सारे स्लीपर अब खाली के खाली दिख रहे हैं, तीन तीन यहाँ बैठे हैं, सारे के सारे भाई सीट वाले ही बंदे बैठे पड़े हैं।
एक सवाल जो सभी के मन में इस वक्त आ रहा है जब भी आप एक ट्रेन का टिकट निकालते हैं, अगर मेरा टिकट वेटिंग लिस्ट में है तो क्या मैं यात्रा कर सकता हूं? क्या मैं इस वेटिंग टिकट से स्लीपर कोच में यात्रा कर सकता हूं? मेरे पास एक पीएनआर पे दो टिकट है, एक कंफर्म है, एक वेटिंग है, तो क्या मैं इस कंफर्म टिकट के साथ जो एक वेटिंग टिकट है इस पे यात्रा कर सकता हूं अपने दूसरे यात्री को लेके? अब इस पे आईआरसीटीसी का नया नियम क्या कहता है 2024 में, आइए जानते हैं। जी हाँ दोस्तों, मेरा नाम है maqsood और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल techie help tips. जी हाँ, आप सभी जानते हैं इसके पहले कि मैं विंडो टिकट की बात करूं, मैं पहले बात करता हूं ऑनलाइन टिकट की। आप सभी को पता है कि ऑनलाइन टिकट अगर आपने बाय किया है या आपने खुद निकाला है, उस केस में अगर वो टिकट वेटिंग रह जाता है तो वो ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाता है और रिफंड मनी आपके अकाउंट में आ जाती है, मतलब कि वो टिकट नहीं माना जाता। और अगर आप वो टिकट लेके यात्रा करते हैं तो आप विदाउट टिकट माने जाते हैं। लेकिन विंडो टिकट के बारे में जो चला आ रहा था वो यही था कि अगर आपका विंडो टिकट होता था तो आप उसको स्लीपर कोच में लेके यात्रा करते थे और टीटी आपको कुछ नहीं बोलता था, कहता था ठीक है आपके पास जो टिकट है वो मान्य है और ये टिकट वैलिड है और आपको कोई पेनल्टी भी नहीं लगती थी। लेकिन हुआ क्या कि भीड़ इतनी ज़्यादा बढ़ने लगी कि जिनके पास कंफर्म टिकट होते थे उन्होंने बहुत शिकायतें की कि एक स्लीपर कोच में सारे कंफर्म टिकट हैं और उससे कहीं ज़्यादा यात्री वेटिंग वाले घुस जाते थे। इसको देखते हुए रेलवे ने थोड़ा सा नियम में बदलाव किया और नियम को टाइट किया। अब नियम क्या कहता है कि अगर आपके पास विंडो टिकट है और वो वेटिंग है और अगर आप चाहते हैं कि आप स्लीपर कोच में यात्रा कर लें तो बिल्कुल आप नहीं कर पाएंगे। और अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको टीटी पकड़ने पे नेक्स्ट स्टेशन तक का चार्ज लेगा और आपको नेक्स्ट स्टेशन पे उतार देगा। उसके बाद क्या होगा, आपको रेलवे ये सहायता देती है कि आप स्लीपर कोच में नहीं बल्कि आप जनरल कोच में यात्रा कर सकते हैं अगर आप करना चाहें। अब बात आती है, कई लोग सवाल पूछते हैं कि मेरे एक पीएनआर पे दो टिकट है, एक कंफर्म है एक वेटिंग है, तो क्या मैं यात्रा कर सकता हूं? मतलब कि मैं अपने सहयोगी को इसके साथ यात्रा करा सकता हूं या नहीं करा सकता? तो जी हाँ, अगर एक पीएनआर पे ऐसा है तो आप यात्रा करा सकते हैं। दूसरा केस ये है कि आपके पास दो अलग-अलग पीएनआर पे टिकट है, एक वेटिंग है एक कंफर्म है, तब भी आप यात्रा करा सकते हैं, क्योंकि ये आप अपने सीट पे उसको यात्रा कराएंगे और इससे किसी और को कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। हाँ, टीटी से थोड़ा सा आपको बात करना पड़ेगा और टीटी इस पे मान जाएगा क्योंकि आप अपनी सीट पे उसको लेके जा रहे हैं। तो आप इस बात को जान लें कि अब आप counter टिकट को भी लेके, अगर आपका वेटिंग टिकट है तो आप स्लीपर कोच में यात्रा नहीं कर पाएंगे, आपको जनरल कोच में ही यात्रा करनी पड़ेगी। और अगर आप करते हैं स्लीपर कोच में यात्रा तो आपको काफ़ी दिक्कत होने वाली है, आपको पेनल्टी भी देनी पड़ सकती है। नेक्स्ट स्टेशन पे आपको तो उतार ही दिया जाएगा और आप सिर्फ और सिर्फ जनरल कोच में यात्रा कर सकते हैं। तो जी हाँ, ये रहा वेटिंग टिकट से रिलेटेड नया रूल जो कि विंडो टिकट के लिए है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, इसको लाइक ज़रूर करें।